नेशनलिस्ट फॉरेन पॉलिसी, और मैं अगर ये कहूँ हिंदू नेशनलिस्ट फॉरेन पॉलिसी।
मिले तो हमें इंकी पिंकी पाऊँ की, इंकी पिंकी पाऊँ की, हमारे चाइना वाले ही भाई मिले हमें और हमें मिला कोई नहीं।
हमारा तो उनके साथ कंपैरिजन ही नहीं है।
इंडिया हमसे डरता है, इंडिया हमसे डरता है।
और ये जो इंडिया जिसे वो कहते हैं ना, कई लोग कह रहे हैं कि the India is going to be a Hindu super power.
कि साउथ एशिया को इंडिया ने बचा लिया है। भारत ने साउथ एशिया को इमर्जिंग मार्केट्स और इमर्जिंग इकोनॉमीज में तो लाकर खड़ा कर ही दिया है।
इंडिया साउथ एशिया कंट्री की इकोनॉमी को लीड करेगा।
ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी बातें कि पाकिस्तान में वो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर आ रहा, वो फॉरेन इन्वेस्टर आ रहा, वो गोरों की कंपनी आ रही है, वो अरबों की कंपनी आ रही है, वो यूरोपियन कंपनी आ रही है, हमारी स्टेक के पीछे पागल हो रहे हैं, स्ट्रेटेजिक स्टेक लेना चाह रहे हैं, वर्ल्ड बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट्स। लेकिन फिर मैं हैरान रह गया, मैंने कहा यार ये इसमें से कुछ भी नहीं हुआ।
पाकिस्तान एक एक्सट्रीमिस्ट है, पाकिस्तान के अंदर सारे जहादी लोग रहते हैं, पाकिस्तानी लोगों को ये शऊर ही नहीं है।
ये जो झूठी हमने बनाई हुई है ना दुश्मनियाँ, और ये सारी ख़त्म करनी पड़ेंगी। ईरान से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है लड़ाई वाला, इंडिया से कोई ताल्लुक नहीं है, भाई दुनिया आगे जा रही है।
किसी एक कंट्री में ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि जिससे ये पूरा रीजन आगे बढ़ रहा है तो वो इंडिया है।
देखिए नरेंद्र मोदी वो वज़ीर आज़म है जिसका फॉरेन पॉलिसी का ज़ीरो एक्सपीरियंस, लेकिन वो जज कर गया था कि मेरा मुल्क कहाँ खड़ा हुआ और उसने वहां से फिर शॉट मारे।
मेरा ख्याल है कि वाघा के रास्ता भी खोलें, ट्रेड ट्रेड करें, उनको भी पैसे हैं हमें भी पैसे हैं। अगर वा, वाघा खुलता है तो सारी चीज़ें जो हैं यहाँ से आगे जाएंगी।
आईएमएफ का प्लान देने का मतलब ये थोड़ी है कि आप मुश्किलात से निकल जाएंगे, आप तो मजीद मुश्किलात में क्यों।
मईशत का हाल बहुत बुरा है, लेकिन मुल्क बड़ी इंटेलेक्चुअल करप्शन का शिकार है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, जब से वर्ल्ड बैंक की ये रिपोर्ट आई है कि साउथ एशिया के अंदर भारत से जो देश बनाकर रखेगा वो भी तरक्की करेगा, क्योंकि वर्ल्ड बैंक ने ये कहा है कि भारत की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट पूरे साल की जो रहने वाली है वो साढ़े सात परसेंट की रहने वाली है, जबकि उन्होंने यहाँ पर पाकिस्तान का मेंशन किया है वन पॉइंट एट परसेंट का। तो यहाँ पर जब से रिपोर्ट आई है तब से Pakistani media का जो रिएक्शन निकल कर आ रहा है ना वो मज़ेदार है। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
वर्ल्ड बैंक की साउथ एशिया रिपोर्ट आ गई है जिससे ये पता चलता है कि साउथ एशिया को इंडिया ने बचा लिया है। भारत ने साउथ एशिया को इमर्जिंग मार्केट्स और इमर्जिंग इकोनॉमीज में तो लाकर खड़ा कर ही दिया है, लेकिन इसी के साथ वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कह रही है कि region will be fastest growing in 2024। तो ये जो रीजन फास्टेस्ट ग्रोइंग इन 2024 है ये सिर्फ इंडिया की वजह से है। इसकी वजह ये है कि इसमें जो डिटेल्स मौजूद हैं वो ये बताती हैं कि पूरे रीजन में अगर कोई कंट्री इस वक्त तरक्की कर रहा है, अगर किसी की जीडीपी तेजी से आगे भाग रही है और अगर किसी एक कंट्री में ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि जिससे ये पूरा रीजन आगे बढ़ रहा है तो वो इंडिया है।
मैं ये इसलिए कह रही हूँ कि मैं आपको ये बताती हूँ कि उन्होंने जो जायज़ा पेश किया है उससे हमें क्या पता चलता है। पहली बात तो ये कि पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के लिए उन्होंने एक वार्निंग भी जारी की है। पाकिस्तान के लिए जो पाकिस्तान की पिक्चर है, एक स्टार्क पिक्चर, एक बहुत डार्क पिक्चर पाकिस्तान की इस वर्ल्ड रिपोर्ट में सामने आई है, जिससे पता ये चलता है कि एक करोड़ और लोग, एक करोड़ मजीद पाकिस्तानी पॉवर्टी लेवल से नीचे जाने वाले हैं। और 10 मिलियन पीपल जो कि ऑलरेडी इतनी अच्छी सिचुएशन में नहीं है, लेकिन अब वो गुर्बत की लकीर से भी नीचे चले जाएंगे। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि इंडिया, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, इस रीजन के जितने कंट्रीज हैं साउथ एशिया में, उनमें पाकिस्तान सबसे बिलो रेट पर जा रहा है, 1.8% जीडीपी ग्रोथ। मुझे ये बताइए कि 1.8% पर कौन सा कंट्री जो है वो आगे चल सकता है।
और इसके अलावा अपना जो है ये जो झूठी हमने बनाई हुई है ना दुश्मनियाँ और ये सारी ख़त्म करनी पड़ेंगी। ईरान से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है लड़ाई वाला, इंडिया से कोई ताल्लुक नहीं है भाई, दुनिया आगे जा रही है। अब लोग मरीख पर ज़िंदगी जो है उसको सर्च कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर आके लड़ेंगे। मेरा ख्याल है कि वाघा के रास्ता भी खोलें, ट्रेड श्रेड करें, उनको भी पैसे हैं, हमें भी पैसे हैं। अगर वा, वाघा खुलता है तो सारी चीज़ें जो हैं यहाँ से आगे जाएंगी ना। लुधियाना से गारमेंट्स आएगा, वहाँ का प्याज आएगा, वहाँ का जो जो चीज़ें हैं वो यहाँ से जाएंगी। यहाँ से चीज़ें जब उधर जाके बिकेंगी, हमारी करेंसियों का भी जो एक्सचेंज होगा, हमें कोई ना कोई एम्पावरमेंट मिलेगी। और दूसरा जो दुनिया तरक्की कर रही है, इंडिया ने जो तरक्की किया है वो IT में किया है। इमरान खान वज़ीर आज़म था तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा तरक्की जो काम हुआ था कोरोना के दौर में, कोरोना में मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गए बड़े बड़े, लेकिन पाकिस्तान चल गया, पाकिस्तान ने मैनेज कर लिया, क्योंकि IT, फूड पांडा हो गया, ऊबर होगी, करीम होगी और इस तरह की ऐप्स होगी, और घर बैठे आपको हर सहूलत मिल रही थी कोरोना के दौर में। वो कौन दे रहा था? IT दे रही थी। जब हमारा IT sector मजबूत होगा फिर बाहर से यहाँ पर पैसे आएंगे।
आपके बगैर आपका घर चल सकता?
नहीं।
आपके बगैर चल सकता?
नहीं चल सकता।
नहीं, नहीं चल सकता। अभी जो हमारे मसाइल हैं वो रोटी के मसाइल हैं। आप घर के लिए ऐसा कोई मसाइल पैदा करो तो आपका घर का निज़ाम चले। अभी चल सकता? नहीं, नहीं चल सकता।
नहीं।
तो अभी हमारी सोचें ये भरी गई हैं, अभी हमें ज़रूरत है इकोनॉमिकल पावर होने की। इंडिया दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत है इस टाइम, टेक्नोलॉजिकल लिहाज से, वो IT के लिहाज से इस टाइम दुनिया का नंबर वन मुल्क है IT industry का।
आप ये बताएं, ये बताएं, यही बात तो मैं कर रहा हूँ कि हमारी हुकूमत ने क्या किया हमारे लिए, बताएं। सबसे ज़्यादा मेहनत हम पाकिस्तान में करते हैं, इतना आपको पता है। किसी भी फील्ड में लगा ले, किसी भी काम पे लगा ले, ठीक है, किसी भी फील्ड। अभी ये इतनी मेहनत हम बाहर किसी मुल्क में जाकर करें ना, अगर हम इधर हज़ार रुपया कमा रहे हैं ना तो उधर डेली का पाँच हज़ार कमाएंगे। पता है हमारा किधर जा रहा है? बताएं ना किधर जा रहा है, कौन लेके जा रहा है?
सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। हर चीज़ गवर्नमेंट भी नहीं करेगी, कुछ चीज़ें नहीं। सुन ले,
हज़ार रुपया दिहाड़ी है मेरी, हज़ार रुपया दिहाड़ी है, चार पाँच जने खाने वाले कैसे पूरा करेंगे? हम दो बंदे लाहौर में खाना
अभी आप कह रहे थे कि मैं जंग करने जा रहा हूँ।
ओ यार ये किसका कसूर है इसमें?
मसला तो यही है ना भाई, पहले घर की रोटी, पहले घर के अफराद को पूरा करना
है। एक मिनट, एक घर की रोटी नहीं
कसूर हमारा ही है ना, हमारा कसूर हमारे दिमाग के अंदर सिर्फ नफरतें भरी गई हैं। किसके लिए? नॉन मुस्लिम्स के लिए। ये वीडियो अगर नॉन मुस्लिम कोई देखता है तो हमारे लिए क्या बनेगा? पाकिस्तान एक एक्सट्रीमिस्ट है, पाकिस्तान के अंदर सारे जहादी लोग रहते हैं, पाकिस्तानी लोगों को ये शऊर ही नहीं है कि इंसानी इंसानियत के साथ क्या करना है।
बात करने का उनका लहजा अच्छा नहीं है, बात करने का लहजा अच्छा नहीं है,
सारे सारे मसाइल
हाँ जी बिल्कुल सही।
उन्हें तालीम नहीं है। बिल्कुल।
क्या कहें,
सारे मसाइल एक साइड पे, सारे मसाइल एक साइड पे। नवाज शरीफ ठीक है, कोई भी है हुकूमत पे, उनको हमारे बारे सोचना चाहिए।
तो इसी इसीलिए मैंने ये कहा कि इस रीजन को, साउथ एशिया को वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में इंडिया ने बचा लिया। तो जनाब उनका ये कहना है कि जो इस वक्त इंडिया है वो एक इमर्जिंग मार्केट के तौर पर और एक ऐसी जगह पर नज़र आ रहा है कि वो साउथ एशिया को लीड कर रहा है और यही कंट्री लीड करके आगे चलेगा और region will be fastest growing in 2024 only due to India. क्योंकि बाकी मैंने बांग्लादेश, अच्छा बांग्लादेश इसके अंदर अच्छी उसकी कारकर्दगी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, 5.6% पे है बांग्लादेश और जाहिर है कि बांग्लादेश में भी इसका अपना हिस्सा है, लेकिन वहाँ पर भी जो है कुछ चीज़ें चलती रहती हैं, प्रॉब्लम्स रहती हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो उसमें कही जा रही है, जैसे कि इंडिया में भी देखिए, वैसे तो हर कंट्री में कोई ना कोई क्राइसिस रहता है, जॉब्स जो हैं उसका काफ़ी क्राइसिस रहता है, इसके अलावा और भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कि जिसमें डेवलपमेंट होने की ज़रूरत है, लेकिन मसला ये है कि एक इकॉनमी जो है वो सिर्फ नीचे जा रही है और वो पाकिस्तान है। अच्छा, अब इसमें फिर हम जब आगे बढ़ते हैं तो मैंने देखा ज़रा पाकिस्तान पे तफसीली हम डाल लें नज़र, तो उस पर पता ही चलता है कि पाकिस्तान में मज़ीद एक करोड़ अफराद का गुर्बत की लकीर से नीचे जाने का खदशा है। आलमी बैंक वर्ल्ड रिपोर्ट ने ये दी है रिपोर्ट।
तो अब देखिए कि इंडिया में ऑलरेडी तमाम ममालिक कितना इंटरेस्ट शो कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अपने ये दो टेन्योर्स में जब भी किसी मुल्क में गए हैं वो हमेशा अपने मुल्क के लिए नई इन्वेस्टमेंट जो है लेकर आए हैं, नए प्लान्स लेकर आए हैं, नई डील्स लेकर आए हैं। लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर जब भी किसी मुल्क में जाते हैं तो हम कटोरा लेकर पहुंच जाते हैं कि भाई हमारी मदद करो। तो ज़ाहिर है इन चीज़ों को देखते हुए वर्ल्ड बैंक ने साफ साफ कह दिया कि पाकिस्तान में दूर दूर तक जो है स्टेबिलिटी नज़र नहीं आ रही। और वाकई में अगर आप देखें तो पाकिस्तान में जितनी महंगाई हो चुकी है, मिडिल क्लास जो फैमिली थी वो इतनी ज़्यादा गरीब हो चुकी है कि अब वो उनके हालात जो है मतलब हमें देखकर दुख होता है।
ऐसी बात है। अब देखें इंडिया की अगर हम हमारा तो उनके साथ कंपैरिजन ही नहीं है।
हाँ जी।
वहाँ पे जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो टॉप हंड्रेड में सारी वही आती हैं, पाकिस्तान की एक आधी यूनिवर्सिटी भी नहीं आती। वहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, हर किसी ने अपने वो प्लांट्स वहाँ पे लगाए हुए हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स वहाँ पे हैं, उनकी ग्रोथ कैसे नहीं होगी। इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, वो सब उनको सपोर्ट कर रहे हैं, वो एज अ मार्केट देखते हैं। पाकिस्तान को यहाँ पे वैसे ही इनफेमस है, यहाँ पे कोई क्रिकेट नहीं खेलने आता, बिजनेस करने कैसे आएगा।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि साउथ एशिया को लेकर तमाम जो कंट्री हैं उनको लेकर वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट निकाली है 2024 को लेकर कि कौन सा देश जो है ना कितने परसेंट की ग्रोथ रेट दिखाएगा, आगे बढ़ेगा और कहाँ पर जो है ना जो गरीबी है वो बढ़ने वाली है, कम होने वाली है, बहुत सारी बातें यहाँ पर की गई हैं। तो जो सबसे ख़राब जो परफॉर्म करेगा वो है पाकिस्तान, और जो सबसे बढ़िया परफॉर्म करेगा वो है भारत। तो वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि अगर साउथ एशिया के जितने भी देश हैं, अगर वो भारत के साथ अपने रिश्ते मजबूत करते हैं, भारत के साथ मिलजुल कर आगे बढ़ते हैं, तो उनकी भी तरक्की होगी। अब इसी बात को लेकर पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा डिस्कस हो रहा है, आपने वीडियो में देखा ही है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि पाकिस्तान को लेकर जो रिपोर्ट आई है ना, वो काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली है, जिसमें बताया गया है कि एक तो पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट है वो 1.8 की रहेगी, यानी कि मतलब इनकी जो जनसंख्या वृद्धि की जो ग्रोथ रेट है ना वो ढाई ढाई परसेंट है, तो अब उससे भी कम इनकी जो है ना ग्रोथ रेट हो रही है। ये हो गया एक तो। दूसरा हो गया कि इनके जो लगभग तीन करोड़ से ज़्यादा जो बच्चे हैं ना वो स्कूलों से बाहर हैं। और वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि लगभग एक करोड़ पाकिस्तानी परिवार ऐसे हैं जो आने वाले समय में और गरीबी रेखा से नीचे जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान की सरकार लगातार टैक्स बढ़ा रही है। टैक्स बढ़ाने की वजह से पाकिस्तान में महंगाई बढ़ रही है, जिससे जो गरीब जनता है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है, और जिन्होंने थोड़ी बहुत भी सेविंग कर रखी थी वो ख़त्म हो रही है लोगों की, और लोग जो है ना गरीबी रेखा से नीचे जा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर पाकिस्तान और भारत के रिश्ते अच्छे होते हैं, ट्रेड होती हैं, तो पाकिस्तान को भी इसका फ़ायदा मिलेगा, ऐसा रिपोर्ट में बताया गया है। बाकी आपने ये वीडियो देखी है, आपको अगर कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।